एक ऐसी घटना जो घटित होने वाली है आपके जीवन पर, और कौन सी वो घटना होगी, इसी बात को लेकर के ये वीडियो हम आपके सामने लेकर के उपस्थित हुए हैं। ध्यान रखिएगा, देवगुरु बृहस्पति जो कि भाग्य के स्वामी माने जाते हैं, भाग्य के कारक माने जाते हैं, ये वक्री स्थिति पर आ रहे हैं और ठीक चार सितंबर सन दो हज़ार तेईस का वो दिन है, आज का वो दिन होगा जब ठीक रात्रि के सात बजकर चालीस मिनट पर ये वक्री हो जाएंगे। और पहले से ही शुक्राचार्य जी महाराज जो कि स्वयं दैत्य गुरु माने गए हैं, ये प्रातःकाल आज ही छह बजकर पचास मिनट पर ये मार्गी हो गए हैं। वास्तव में इन दोनों के ग्रहों का प्रभाव, कॉम्बिनेशन का प्रभाव क्या निकल करके हमारे जीवन को बहुत अधिक परिवर्तित कर देगा और कौन कौन सी घटनाएं हमारे जीवन पर घटित होने वाली हैं, इसी बात को आप और हम मिलकर के समझने वाले हैं। सबसे पहले हमने इस वीडियो को तीन भागों में बांटा है। पहला शुक्र का मार्गी होना, दूसरा गुरु का वक्री होना, इन दोनों के द्वारा क्या घटनाएं घटित होंगी, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट होगा कि इन दोनों के द्वारा कौन सी घटनाएं जो घटित होकर के ही रहेंगी। इसलिए सबसे पहले पॉइंट पर चलते हैं जो कि शुक्र का मार्गी होना। चार सितंबर से एक अक्टूबर तक शुक्र देवता आपके मार्गी रहेंगे और ये मार्गी स्थिति पर होना मतलब ये कहाँ पर है, आपके अपने लगन राशि के अनुसार ये आपके पंचम भाव पर मार्गी हो जाएंगे। पंचम भाव पर मार्गी होंगे, जिस भाव के ये स्वामी होंगे आपके अष्टमेश हैं और साथ ही साथ ये आपके पराक्रमेश हैं। तो इनका मार्गी होना एक प्रकार से ये मान लिए कि यदि हमारे माइंड में, हमारे बुद्धि में किसी प्रकार से कोई कमी रह गई है, कमी का तात्पर्य ये समझिएगा हमारे निर्णय क्षमता में कोई कमी रह गई है या हमने कोई निर्णय पहले लिया है, उन निर्णयों का प्रतिफल नहीं मिल पा रहा है, तो इन दोनों ही परिप्रेक्ष्य से यहाँ पर आपको एक उचित परिणाम देखने को मिल सकता है। शुक्राचार्य जी महाराज जो कि आपके पराक्रम भाव के स्वामी हैं, इस समय पर आपकी बुद्धिमत्ता में एक पराक्रम की अभिवृद्धि होते हुए दिख सकती है, जिसके द्वारा हम अपने कार्य को बेहतर परिणाम पर ले जा सकते हैं। ये शुक्र देवता इतने प्रभावकारी हो जाते हैं आपके कुंडली पर, आपके गोचर पर, जो कि ये आपके तीसरे भाव, आपके मार्केटिंग, आपके जीवन में संघर्षों के स्वामी बनते हैं। शुक्र का जब पंचम में आना मतलब दाम्पत्य जीवन में प्रेम की संचार को बढ़ोतरी करेंगे ही। शुक्र देवता स्वयं प्रेम के प्रतीक माने गए हैं। इस प्रेम की दृष्टिकोण से आप यदि रिलेशनशिप में हैं या आप किसी लव अफेयर में हैं, दोनों ही दृष्टिकोण से ये शुक्र आपके साथ होने वाले हैं, आपको अच्छे परिणाम देने वाले हैं। हालांकि आपको ध्यान रखना है कि संतान से कोई वैचारिक वैमनस्य न बन पाए, क्योंकि शुक्र शुक्र देवता आपके अष्टमेश हैं और आपके तृतीयेश भी हैं, इसलिए संतान को लेकर के थोड़ी बहुत इस समय पर चिंता रह सकती है। अब समझते हैं अगले पॉइंट पर जो देवगुरु बृहस्पति का पॉइंट है। देवगुरु बृहस्पति आपके लिए इतने ज्यादा योग कारक हो जाते हैं, इतने ज्यादा प्रबलता को सिद्ध करने वाले हो जाते हैं कि ये देवगुरु बृहस्पति स्वयं आपके अपने लगन राशि के अधिपति हो जाते हैं।
मीन राशि की यदि बात होती है तो एकमात्र देवगुरु बृहस्पति की बात होती है। इसीलिए ज्ञान और टैलेंट ये सब कुछ आपके जीवन पर ही ला करके रखते हैं। अभी चार सितंबर को से लेकर के इकतीस दिसंबर, मतलब इस साल के पूरे अंत तक ये देवगुरु बृहस्पति वक्री स्थिति पर आ गए हैं। और चल कहाँ रहे हैं, कितना इंपॉर्टेंट भाव हो गया आपके धन भाव। भाई हमारे पैसों के भाव पर, हमारे धन के भाव पर देवगुरु बृहस्पति वक्री हो गए हैं। इसका साफ साफ मतलब ये होगा कि इनके पास जो चेष्टा बल की वृद्धि है वो तीन गुना बढ़ जाएगी। मतलब इनके पास पावर जो जो भी प्रदान कर रहे हैं उसमें तीन गुना की वृद्धि। तो अब प्रदान क्या करेंगे इस बात पर हम चलेंगे। और साथ में इनका जो जहां पर ये वक्री हो रहे हैं उसके एक घर पीछे भी अपना ये प्रतिफल देंगे, अपना प्रभाव देंगे। इस हिसाब से आर्थिक समस्याओं के दृष्टिकोण से इसे बहुत अच्छा मानेंगे। यदि आपके कोई प्रॉब्लम चल रहे हैं, समस्या कोई चल रही है ये पैसों को लेकर के, इसे बेहतर परिणाम मानेंगे। देवगुरु बृहस्पति आपके अपने फेवर के ग्रह हैं, आपके अपने राशि के स्वामी हैं, इसलिए धन से संबंधित परेशानियों से मुक्ति दिलाने का प्रथम इनका प्रयास होगा। सिर्फ यही नहीं, देवगुरु बृहस्पति भाग्य के कारक माने गए हैं, इसलिए यदि भाग्य की कहीं यदि बात होती है और भाग्य के स्वामी यदि वक्री होते हैं तो ये मानना है कि भाग्य में से ही हमें धन की प्राप्ति होना, भाग्य हमारे धन भाव पर, यही वो भाव है जो हमारे कौटुंबिक जन का है, हमारे पारिवारिक जनों का है। इसलिए देवगुरु बृहस्पति यदि पारिवारिक कोई परेशानी चल रही है, विवाद चल रहे हैं या आपसी द्वेष चल रहा है, इन सबको मैनेज करने के लिए देवगुरु बृहस्पति ने वक्री स्थिति पर कायम होकर के आपको शुभता देना है, ये आपको समझना है। देवगुरु बृहस्पति का सीधा सीधा संबंध हमारे परमात्मा से होता है या फिर हमारे गुरु से होता है। वो गुरुदेव जो जिससे हमने दीक्षा लिया है, जिनसे हमने शिक्षा लिया है, जो हमें पथ पथ पर और पग पग पर जो हमें अच्छा मार्ग दिखाते हैं, वही हमारे परमात्मा, वही गुरुदेव हैं। इनका वक्री होना मतलब आर्थिक दृष्टिकोण से, कौटुंबिक दृष्टिकोण से इससे बेहतर समय नहीं हो सकता। इकतीस दिसंबर तक का यह समय होगा। मात्र यही नहीं, देवगुरु बृहस्पति जहां पर वक्री हो रहे हैं, दूस, दूसरा भाव वो आपके वाणी का भी होता है, आपके बोलचाल का होता है। माना जाता है देवगुरु बृहस्पति जब द्वितीय भाव पर हो और वक्री स्थिति पर हो, हमारे बोलचाल में एक ऐसी शक्ति कायम हो जाती है, क्योंकि ज्ञान के कारक ही देवगुरु बृहस्पति हैं और ज्ञान की अभिवृद्धि होना कैसे नहीं होगी। और उसके अपने बातचीत के द्वारा ही, यदि आपका कार्य ही है किसी के साथ डील करना या बातचीत के दौरान आप अपना कार्य चलाते हैं, ये सब कार्य आपका बहुत अच्छे से होना है, उन सब कार्यों से आपको सफलता मिलना है। देवगुरु बृहस्पति ये प्रदर्शित करते हैं। बात सिर्फ यहाँ समाप्त नहीं होती। देवगुरु बृहस्पति जब वक्री स्थिति पर होंगे तो उनका प्रभाव आपके अपने स्वयं के लगन पर होगा। इसका मतलब कोई भी शारीरिक व्याधियां बनी हुई हैं उनसे मुक्ति दिलाएंगे देवगुरु बृहस्पति। इनके पास गंगा जल है और उसी गंगा जल को समझते हुए इनके पास एक दो तीन चार पांच, इनकी पंचम दृष्टि जो आएगी सीधे आपके छठे भाव पर जा रही है।
छठा भाव बारह एक दो तीन चार पाँच, छठे मतलब जहाँ पर पाँच नंबर लिखी है वो छठा भाव हो गया। छठे भाव पर इनका दृष्टि जाना मतलब छठा भाव हमारे रोग ऋण शत्रुओं का है। इस समय पर आपको ये ध्यान रखना कि शत्रुओं से भी पैसा मिल सकता है। मतलब जो आपके शत्रु हैं, जो आपके विरोधी हैं, जो आपको चाहते हैं कि आप बढ़ ना पाए आगे, उनके द्वारा भी आपका कार्य बन सकता है, ये समझना है। यदि आप लोन लेना चाहते हैं तो इसके लिए अच्छा योग है। धन भाव के स्वामी जब लोन भाव पर जाते हैं, लोन मिलने की संभावना सर्वाधिक बन जाती है। लेकिन मेरा मानना है कोई नए कर्जे से आपको बचना चाहिए। इस समय पर कोई नया कर्ज आपको नहीं लेना चाहिए। अब पुराने जो कर्जे हैं उसका कोई ना कोई एक अच्छा हल निकाल करके देवगुरु बृहस्पति रखेंगे, क्योंकि आपके योग कारक हैं और धन भाव पर वक्री हो रहे हैं, आप ये जानिए। अब गुरु की एक दृष्टि और होती है जो कि इनकी सातवीं दृष्टि। सातवीं दृष्टि के अनुसार ये सीधे आपके अष्टम भाव को देखते हैं। अष्टम भाव वो स्थान हो गया जो हमारी बाधाओं का है, हमारी पीड़ाओं का है, हमारे कष्टों का है। और निरंतर यदि हमारे जीवन में ये बाधाएं हैं तो देवगुरु बृहस्पति अभी लगभग एक सौ अठारह दिन दिनों के लिए, चार साढ़े चार महीने के लिए इकतीस दिसंबर तक वक्री स्थिति में आपके बाधाओं से, आपके पीड़ाओं से आपको मुक्ति कैसे नहीं दिलाएंगे। देवगुरु की दृष्टि जिस भाव पर पड़ती है वो भाव गंगा जल के समान पवित्र हो जाती है। गंगा जल को आपने देखा होगा, बड़े से बड़े पतितों को पावन करने का एक सामर्थ्य होता है गंगा जल के पास। जब ये गुरु देवता धन भाव से देखेंगे तो धन का एक व्यवस्था बना देंगे जिससे आपका पारिवारिक जीवन, आपका दाम्पत्य जीवन या फिर आपके आर्थिक स्थिति यदि खराब है, उन सबको यहाँ पर जोड़ने का, अच्छा बनाने का बहुत अच्छा प्रयास किया जाएगा। अष्टम भाव चूंकि हमारे परिवर्तन का है, तो गुरुदेव क्या हो रहा है? गुरुदेव तो परिवर्तन ही हो रहा है ना भाई। देवगुरु बृहस्पति वक्री में आ रहे हैं, मतलब मार्गी से वक्री में आ रहे हैं, तो परिवर्तन तो हो रहा ही हो, मतलब होगा ही या हो रहा है इस टाइम पर। अब देवगुरु बृहस्पति की एक दृष्टि और है जो ये साबित करेगी कि कैसे आपका कैरियर भी इस समय पर आपको धन देगा। ध्यान से समझिएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इनकी जो नौवीं दृष्टि है वो आपके दसम भाव पर पड़ रही है। दसम भाव क्या है क्या भाई? दसम भाव हो गया मेरा स्वयं का, मेरा करियर, मेरा प्रोफेशन, मेरा जॉब, मेरा बिजनेस, ये सब दसम भाव है। अब दसम भाव पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि होना मतलब कहीं ना कहीं गंगा जल की जागृति कहाँ हो गई? आपके अपने करियर में हो गई। काम यदि किसी बात को लेकर के अटक रहा है या किसी कारण से बस आपको टलते जा रहा है आपका कार्य, कार्य बनने की संभावना सर्वाधिक बन जाएगी। चार सितंबर से इकतीस दिसंबर तक आप प्रयास कीजिए, ग्रह गोचर आपके अनुकूल है, कुल मिलाकर कार्य बनने की संभावना। जो लोग राजनीति में अपना भाग्य आजमाना चाहते हैं तो भाग्य के स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं भाई।
और इनकी दृष्टि जब हमारे दसम भाव पर पड़ती है तो राजनीति में भी आपको सफलता दिला सकता है, आपका भाग्य का सपोर्ट मिल सकता है। और राजनीति क्या है आप सब जानते हैं, भाग्य का उसमें खेल बहुत बड़ा है और इस कारण से भाग्य के स्वामी का स्वयं दृष्टि होना राजनीति में भी सफलता यहाँ पर आपको प्रदान करेगा। कार्य क्षेत्र में यदि परिवर्तन का योग आप चाहते हैं तो परिवर्तन भी करा सकते हैं। देखिए, सीधा संबंध आपको जोड़ना है सिर्फ ग्रहों का, दसम भाव का संबंध जोड़ना है दूसरे भाव से। दूसरा भाव का है का तो द्वितीय भाव हो गया आपके अपने धन का, और ये दसम भाव भाव का है का आपके करियर का। तो करियर से धन की प्राप्ति कैसे नहीं कराएंगे, आपके काम से धन की प्राप्ति। हमने कभी प्रयास किया, पूरा पूरा हमने मेहनत लगाया, अपना सब सब कुछ अपना लगाया, उसके बाद भी हमें उतना फल की प्राप्ति ना हो पाना। लेकिन देवगुरु बृहस्पति, अच्छा वो तो इक्कीस अप्रैल से चल रहे हैं, तो इक्कीस अप्रैल से जब चल रहे हैं तो अभी तक मुझे क्यों प्राप्त नहीं हुआ, क्वेश्चन हो सकता है आपका। इसके पीछे दो लॉजिक समझना है। पहला तो यह है कि गुरु और राहु का चांडाल योग बना है, तो राहु देवता अभी डिग्री वाइज इनकी कैपेबिलिटी कमजोर हो गई है। हमने इसके लिए एक वीडियो बनाया था, आपने देखा भी होगा। तो मतलब गुरु यहाँ पर अच्छे हो गए हैं, मतलब मुक्त हो गए हैं राहु से। दूसरा, इनके पास जो ये वक्री स्थिति पर आ गए हैं, मतलब इनके पास पावर भी तो बढ़ गया भाई, तीन गुना पावर बढ़ गया, और आपके तो योग कारक है, तो इस कारण से कैरियर में आपके सफलता कैसे नहीं देंगे, देंगे ही देंगे, ये इनका कार्य है और वो प्रभाव आपको अपना लेना है। आपको एक सीढ़ी मिल गया, मान लीजिए समझिए आपको कोई कहीं ऊपर चढ़ना है, एक सीढ़ी मिल गया है। सीढ़ी मिलना बहुत बड़ी बात होती है, चढ़ना तो भाई हमें स्वयं है, एक एक करके हम यदि उसमें आ, आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे तो मंजिल यदि कितनी भी ऊपर है या कितनी भी दूर है, वो मंजिल हमें प्राप्त कैसे नहीं होगी। लॉजिकल बात को आप समझिएगा। इस ये मन जो होता है, हमने बार बार इस बात को कहते हैं कि मन को आपको समझाना पड़ेगा। ये अवचेतन मन में जो बैठे हुए हैं कि हमारा मतलब परिवर्तन नहीं हो सकता, हम आगे नहीं बढ़ सकते, आपको ये प्रूफ करके आपके मन को दिखाना होगा कि हाँ देखो, देवगुरु बृहस्पति इस समय पर वक्री हो गए हैं और इनकी नवम दृष्टि अपने स्वयं अपने घर पर पड़ी हुई है, तो उस घर की जागृति कैसे नहीं होगी। और ये भाव आपके कर्म क्षेत्र का होता है। कोई नया कार्य परिवर्तन भी करना चाहते हैं, उसके लिए भी अनुकूलता यहाँ पर साबित होती है। इस बात को आप समझना है। अब उस घटना को समझते हैं जो घटना घटित हो सकती है इस टाइम पर, ध्यान से समझिएगा। देवगुरु बृहस्पति जहां पर मौजूद हैं, दू, वो दूसरा घर है, उनका एक प्रभाव आपके लगन पर भी आ गया। लगन पर आना, इसका मतलब देवगुरु के पास एक मानक रूप से देवगुरु बृहस्पति आपके लगन पर भी यहाँ पर विराजित हो गए। बारह नंबर पर हुए जो कि स्वयं मीन राशि होती है। मीन राशि के अधिपति गुरु होते हैं, गुरु अपने स्वयं के अपने राशि पर हैं। लेकिन यहीं पर बारह नंबर में दैत्य गुरु शुक्राचार्य जिनकी बात हुई थी, यही इनका उच्च इनकी उच्च की राशि है। तो इनके मतलब शुक्र के उच्च के राशि पर देवगुरु बृहस्पति का संचार होना एक पहला सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन हो गया शुक्र के साथ जुड़ने का।
दूसरा कॉम्बिनेशन आप देखेंगे कि गुरु जहां पर अभी वक्री स्थिति की बात करते हैं इकतीस दिसंबर तक रहेंगे और ये शुक्राचार्य जी महाराज एक अक्टूबर तक रहेंगे, तो आज चार सितंबर से एक अक्टूबर तक देवगुरु बृहस्पति का संजोग बना है आपके पंचम भाव पर उपस्थित शुक्र के द्वारा। कैसे बना है? तो एक दो तीन चार पाँच, मतलब गुरु की मानक दृष्टि आपके शुक्र पर पड़ रही है। ये दो हो गए। तीसरे पॉइंट पर आप समझिएगा कि शुक्र देवता अभी वर्तमान में अठारह डिग्री पर चल रहे हैं, जबकि देवगुरु बृहस्पति अभी इक्कीस डिग्री पर चल रहे हैं। दोनों में दो से तीन डिग्री का अंतर है। इस कारण से भी ये दोनों एक दूसरे के संबंध या एक दूसरे के संपर्क में आ गए हैं, जिसके कारण ये जहां उपस्थित हैं और ये जहां उपस्थित हैं, अर्थात लगन और पंचम, इन दोनों भावों के रिजल्ट आपको विशेष घटनाएं आपको देखने को मिलेंगी। अब कौन सी घटनाएं होंगी, ये लॉजिक आपने समझा। लगन हमारा स्वयं है, मेरे स्वयं के प्रयासों के द्वारा इस समय पर बहुत कार्य होंगे। आपने यदि किसी और पर छोड़ दिया है कि भाई कोई और मेरा कार्य करेगा, और यदि आप उससे फ़ोन कर रहे हैं, आप उससे बात कर रहे हैं, तो वो आपको टालते जा रहे हैं, तो ये समझना है कि इसमें मुझे अपना स्वयं जाना पड़ेगा, मुझे उठना पड़ेगा अपने कार्य की निष्ठा के लिए, और तब हमें सफलता मिलेगी, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न को भी प्रभावित कर रहे हैं। कोई और इस समय पर कार्य किसी और के द्वारा बनने के बजाय आप स्वयं प्रयास कीजिए। पंचम भाव का संबंध एक नंबर से है, मतलब लगन से है। आपके संतान के द्वारा कार्य बन सकता है। भाई संतान के द्वारा कार्य कैसे बने? तो संतान हमारे जो बच्चे होते हैं अपना एक भाग्य लेकर के आते हैं, और कभी कभी होता है आप सोचेंगे कि भाई बच्चे का बच्चे में मान लीजिए बच्चे की कुंडली पे धन प्राप्ति का योग है। अब बच्चे को मान लीजिए पाँच साल या दस साल का बच्चा है, वो कोई काम धाम तो करता नहीं, उसे धन कैसे प्राप्त हो? तो उसके ग्रहों के अनुकूलता का प्रभाव आप पर पड़ेगा। जो उनके पेरेंट्स होते हैं उन पर ग्रहों का प्रभाव पड़ता है। इस लॉजिक के हिसाब से आपके संतान के द्वारा आपकी भाग्य उन्नति या लाभ के अवसर भी बन सकते हैं। अच्छा, इसको और प्रभावी बनाने के लिए आप अपने संतान से संबंध अच्छा रखें, या उनके लिए कुछ अच्छा गिफ्ट लेके आ सकते हैं जो उनके आवश्यक कार्य है, जो उनके लिए आवश्यक हो बच्चों के लिए, जो आपने वादा किया है कि बेटा मैं या बेटी मैं आपके लिए ये कार्य करूंगा और अभी तक आपने नहीं किया है, वो कार्य कर लीजिए, तो शायद यहाँ से आपके कोई विशेष घटनाएं जो आप घटित होना चाहते हैं वो यहाँ पर होने वाला है। और तीसरा, इस समय पर आप अपने बच्चे के लिए कोई विशेष कार्य करने वाले हैं, उनके कैरियर या उनके प्रोफेशन को लेकर के या फिर उनके एजुकेशन को लेकर के, उनके कैरियर की बढ़ोतरी के लिए आपका कार्य सर्वाधिक होगा। पंचम भाव पर गुरु जो कि भाग्य के स्वामी होते हैं, इनकी दृष्टि पड़ रही है।
आपके स्वयं के एजुकेशन में यहाँ पर बढ़ोतरी होगी। ये घटनाएं सब घटित होने वाली हैं अभी इस एक महीने में। स्वयं के एजुकेशन में बढ़ोतरी मतलब पंचम भाव हमारा एजुकेशन हो गया, यहाँ पर गुरु की दृष्टि आ रही है, दोनों का संबंध बन रहा है। इसका मतलब आप बहुत शिक्षित हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं, उसके बाद भी आपको इस समय पर कोई एजुकेशन लेना पड़ सकता है, या कुछ नहीं तो आप देखेंगे कि कम से कम अपना बुक, अपने सब्जेक्ट से संबंधित कोई बुक निकाल करके आप पढ़ सकते हैं, ले सकते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे आपने इन ग्रहों को एक्टिवेशन में ले आया और आपको लाभ मिल गया। गुरु शुक्र के इस कॉम्बिनेशन पर सबसे जो अच्छा प्रभाव ये होगा, अपने गुरु का इस समय पर सम्मान करना, उनकी तारीफ करना और उनसे जुड़ा हुआ कोई घटनाएं हैं तो तो अच्छी बातें जो हैं आपके गुरु से संबंधित उसे मनन करना। क्यों? क्योंकि गुरु हमारा गुरु है, या तो हमारे यदि गुरु नहीं है तो हमारे भगवान ही हमारे गुरु हैं, ऐसा मानना है। और शुक्र कौन है? तो शुक्र हमारा वेल्थ है, हमारे पैसे हैं। इन दोनों को यदि हमने जमा लिया, अपने गुरु का अभिवादन कर लिया, तो आपको धन प्राप्ति का संकेत एक बहुत अच्छा मिल सकता है इस टाइम पर, इस समय पर। पंचम भाव चूंकि हमारा प्रारब्ध को भी प्रदर्शित करता है, इसलिए प्रारब्ध से निकल करके वो काम आपका सामने आ सकता है, या प्रारब्ध से जुड़ा हुआ कोई कार्य इस समय पर आपके सामने घटित हो सकता है जो आपके धन और आपके भाग्य दोनों को परिवर्तित कर सकता है। ये समझना है। क्यों? क्योंकि गुरु हमारे भाग्य है और शुक्र हमारे धन है, इन्हीं दोनों का कॉम्बिनेशन तो हो रहा है भाई। आपके सबसे मेन भाव जो हमारे कुंडली में जो लग्न होता है वो सबसे महत्वपूर्ण होता है, और लग्न पर देवगुरु बृहस्पति का वक्री होना, ये धन भाव पर वक्री होना और लग्न पर प्रभाव जाना, और दूसरा शुक्र स्वयं आपके इतने इंपॉर्टेंट ग्रह हो जाते हैं। हालांकि माना कि आपके लग आपके राशि के स्वामी, आपके लगन के जो स्वामी होते हैं गुरु, उनके शत्रु हैं, परंतु शुक्र तो भाई धन के कारक होते हैं ना। धन के कारक जब पंचम पे जाएंगे तो हमारे माइंड में, हमारे बुद्धि में ही कोई ऐसी अनुभूति जरूर होगी जो हमारे धन के फिगर को बढ़ा सके। शुक्र स्वयं वेल्थ के कारक होते हैं। जब ये पंचम भाव पे जाते हैं तो शेयर मार्केट में यदि आपने पैसा कहीं लगाया है उसका भी प्रतिफल इस समय पर मिलने की सर्वाधिक उम्मीद बनती है। हालांकि शेयर मार्केट में कोई बड़े पैसा लगाने से पहले आपको अपने बर्थ चार्ट का विश्लेषण करा लेना चाहिए, या किसी वित्तीय सलाहकार से मिलकर के भी आप इस कार्य को आगे बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर भी आपको धन की स्थिति कुल मिलाकर के निर्णय क्षमता में यहाँ पर वृद्धि का होना और कोई ना कोई ऐसे पुराने कार्य सामने आना जिसके द्वारा शायद आपका कार्य बन सकता है, शायद आपकी योग्यता बढ़ सकती है और जिससे आपको लाभ मिल सकता है। हमने हमेशा एक बात कहते हैं कि शिक्षा के अनुरूप ही भिक्षा हमें प्राप्त होती है, इसलिए शिक्षा को हम जितना बढ़ाएंगे उतना अधिक हमें भिक्षा प्राप्त होगी। हम यहाँ पर एस्ट्रोलॉजी का कार्य करते हैं, दिन भर अपनी व्यस्तता के बावजूद हम प्रयास करते हैं कि घंटा दो घंटा समय निकालें, अपने ज्योतिष से संबंधित अपने ज्ञान को अपने अंदर लें, जिससे हम अधिकाधिक जो हमसे जो परामर्श लेते हैं उनको हम लाभान्वित करा पाएँ, या आप जो ये वीडियो देख रहे हैं इसको लाभान्वित करा पाएँ। यहाँ तो आपको एक पैसा भी खर्च नहीं करना है, आपको ज्ञान मिल रहा है, ऐसा ही ज्ञान आपको अपने कर्म क्षेत्र से संबंधित लेना है। देखिए फिर भगवान अगर कुल मिलाकर के हमें उस उस जो कार्य है उसको पूर्ण करना है, हमारे ग्रह समझ जाते हैं कि भाई यहाँ पर तो इसने उस इवेंट को जो यहाँ जो ग्रहों के द्वारा प्रदर्शित है उसने कर लिया, अर्थात इनके जीवन में भाग्योन्नति कैसे नहीं होगी। गुरु भाग्य के स्वामी, धन के स्वामी हमारे स्वयं शुक्राचार्य जी। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने मेरे बताए इस प्रयास को यदि आपने सार्थक माना हो, यदि आपने मेरे बताने के तरीके को आपने सार्थक माना हो, अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। आपके एक लाइक और कमेंट के बदले बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि हाँ हमने अच्छा कार्य किया है और आपने हमें सराहा है। आपने यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री कृष्ण।